आप सभी को नमस्कार दोस्तों, मैं हूं jagannath mishra और हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे साथ में Ayodhya जनपद के जिला पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि Alok Kumar Singh ji आज हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, जो कि आगामी सन 2022 विधानसभा का चुनाव होने वाला है। इसमें प्रत्याशियों का टिकट वितरण हो चुका है। किस तरीके से प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं, जो विधायक थे उनकी जो भी विकास वो किए हैं, किस तरीके से उन क्षेत्र में वो काम किए हैं, क्या रणनीति रहने वाली इस बार चुनाव लड़ने की, तमाम सारे विषय पे चर्चा करेंगे। हमारे साथ में Alok Singh ji जुड़े हुए हैं। सर, हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है आपका।
ठीक, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर, मैं सबसे पहले यही जानना चाहूँगा कि सन 2017 से सन 2022 के बीच में जनता ने आपके विधायकों को, जनप्रतिनिधियों को, सभी को देखा। इस बार फिर से उनके ऊपर भरोसा जताया गया है, पार्टी ने टिकट नहीं काटा है। किस तरीके की रणनीति होने वाली, क्योंकि तमाम सारे लोग यह सोचे बैठे हुए थे कि इनका टिकट कट जाएगा, हमको मिल जाएगा, या बाहरी लोग सोच रहे थे कि किस तरीके से समीकरण बनेगा। आप इस इसको किस रूप में देख रहे हैं सर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हर एक व्यक्ति, हर एक कार्यकर्ता समर्पित कार्यकर्ता होता है, जिसको बहुत सारे लोग टिकट चाह रहे थे, लेकिन हमारे पुराने जितने भी माननीय विधायक हैं सभी को पुनः अवसर दिया गया है। और जितने टिकट चाहने वाले थे सब जी जान लगा के जैसे खुद चुनाव लड़ते ऐसे ही हमारे माननीय विधायकों को फिर से चुनाव लड़ाने का काम कर रहे हैं। रह गई बात 2022 की, तो आप यकीन मानिए कि 2022 में पुनः Ayodhya जनपद के पांचों सीटों पे हमारे पांचों विधायक पुनः चुन के आ रहे हैं, क्योंकि लगातार पाँच साल उन्होंने क्षेत्र में और क्षेत्र की जनता के लिए काम किया है। क्षेत्र में जो विकास 20 साल में नहीं हुआ था वो पिछले पाँच सालों में हुआ है। आप खुद जाते होंगे, आप खुद क्षेत्र में हमारे यहाँ देखते होंगे, सड़क से लेके सड़क, नाली नाला, खड़ंजा और गांव की स्थिति बहुत हद तक सुधार हुआ है।
जी जी।
और आने वाले पाँच साल में आप देखिएगा कि ये किसी बहुत बड़े महानगर से कम नहीं होगा हमारा Ayodhya जनपद।
जी।
तो इसलिए जनता का मूड है, पांचों की पांचों सीट हम लोग जीत रहे हैं।
सर, आप अभी विकास की बात कर रहे हैं और जी, पांचों सीट जीतने का आप दावा कर रहे हैं। आपके यहाँ से पवन पांडे जी हैं, सपा के नेता, उनका लगातार दावा है और ये चुनौती भी था कि योगी जी अगर इतना विकास किए हैं Ayodhya में तो यहाँ से क्यों नहीं चुनाव लड़े, जबकि हर कोई नेता यह दावा कर रहा था कि योगी जी Ayodhya से चुनाव लड़ सकते हैं, फिर भी उनको डर कर गोरखपुर जाना पड़ा, ऐसा बयान आ रहा सपा के नेताओं के द्वारा।
ये समाजवादी पार्टी नहीं, ये भारतीय जनता पार्टी है। ये पार्टी डिसाइड करती है, पार्लियामेंट्री बोर्ड डिसाइड करता है कौन कहाँ से चुनाव लड़ेगा। ये समाजवादी पार्टी नहीं कि अखिलेश यादव बैठ के वहाँ से फरमान जारी कर दिए कि फला वहाँ से चुनाव लड़ेगा। ये भारतीय जनता पार्टी है। योगी जी को गोरखपुर से चुनाव लड़ने का निर्देश मिला, वो गोरखपुर से चुनाव लड़ रहे हैं। Ayodhya से लड़ने का निर्देश मिलता है, Ayodhya से लड़ते। ये परिवारवाद की पार्टी नहीं है कि जो परिवार का एक मुखिया कह दे वो काम हो जाएगा।
यहाँ पार्लियामेंट्री बोर्ड होती है, वो डिसाइड करती है कौन कहाँ से लड़ेगा।
जी।
इसलिए ये वो ख्याली पुलाव पकाते रहे कि वो सत्ता में आ रहे हैं, कहीं दूर दूर तक उनका नामो निशान नहीं है।
जी।
और रह गई योगी जी के डरने की बात, योगी जी 403 सीटों में कहीं से भी लड़ जाते, भारी बहुमत से, प्रचंड बहुमत से वो जीत के आते।
जी।
तो इसलिए ये तो भूल जाए Ayodhya, Ayodhya तो उनको पल के बिछाए निहार रही थी कब वो योगी जी आए, यहाँ से आते तो कम से कम दो लाख वोटों से योगी जी जीत के जाते, दूसरों की जमानत जब्त हो जाती।
जी। सपा के नेता कह रहे हैं कि अ, हम अपने प्रत्याशियों का टिकट जो दे रहे हैं तो उनको भारतीय जनता पार्टी के सभी नेतागण मिलकर गुंडा मवाली बता देते हैं। अभी जैसे यहाँ पे खब्बू तिवारी जी आपके विधायक थे, उनके ऊपर रोक लगी कि वो चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, आपने उनकी पत्नी को टिकट दे दिया। इस पर वो लोग सवाल उठा रहे हैं कि फिर वो लोग खुद ऐसा काम कर रहे हैं और आरोप हमारे ऊपर लगाते हैं।
देखिए, कोई गुंडा मवाली होगा तो गुंडा मवाली कहा जाएगा। रह गई अन्य विधायक खब्बू तिवारी जी की पत्नी की बात, तो क्या किसी की पत्नी का चुनाव लड़ना गलत है या महिला का चुनाव लड़ना गलत है? महिला है तो चुनाव नहीं लड़ सकती हैं, जनता के बीच में जा रही हैं, चुनाव जनता उनके पक्ष में है तो उनको क्यों ना अवसर दिया जाए? महिला है इस नाते न दिया जाए। क्या महिलाओं को निरीह समझते हैं समाजवादी पार्टी वाले? किसी एक महिला को इन्होंने यहाँ से टिकट नहीं दिया है, हमारी पार्टी ने उनकी पत्नी को टिकट दिया तो क्या गलत किया? और वो भारी बहुमत से जीत के आ रही हैं।
जी।
हाँ, न उन्हें उनके ऊपर किसी गुंडागर्दी का, अरे वो महिला है, एक सज्जन महिला है, तो सज्जन महिला को अवसर दिया गया तो क्या बुरा है?
जी।
तो इसलिए उनकी बातें सब गलत हैं, इसमें कोई सत्य सत्यता नहीं है। हाँ, उनकी पार्टी में आप देख रहे होंगे जिस तरह टिकट बंटवारे हुए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा गुंडा मवालियों को टिकट दिया गया है, जिससे वो चुनाव में गुंडागर्दी का प्रयोग करके चुनाव जीतने काम करें। लेकिन जनता समझ गई है, वो गुंडागर्दी को बिल्कुल दरकिनार कर दिया है। एक साधारण लोगों को, सिंपल लोगों को, अच्छे लोगों को चुनाव जिताएगी। आप देखते रहिए।
जी। सर, लगातार भारतीय जनता पार्टी के ऊपर ध्रुवीकरण का आरोप लग रहा है। जैसे आपने कैराना में वहां नाहिद हसन को लेकर तमाम सारे बयानबाजी हुई, योगी जी का नारा आ रहा कि 80 बयान बनाम 20 की इस बार लड़ाई है। सपा कहती कि अगर भारतीय जनता पार्टी ने विकास किया है, योगी जी ने विकास किया है, तो ये ध्रुवीकरण की राजनीति या जाति मजहब की राजनीति क्यों कर रहे हैं?
आप बताइए, कहाँ जाति मजहब की राजनीति हुई, कहाँ ध्रुवीकरण करने का प्रयास किया जा रहा है? जो गलत है उसको तो गलत कहा जाएगा ना। नाहिद हुसैन यदि अच्छा होता या गलत काम ना किए होते, उसका कृत्य उस तरह के उस तरह का ना होता तो नहीं कहते। आप बताइए, किस तक कभी आज तक पाँच साल की सरकार में कोई भेदभाव हमारी पार्टी ने किया है? एक समान व्यवहार सबके साथ हुआ है, सारी योजनाओं का लाभ एक समान हो सबको मिला है। ये देख के नहीं मिला है कि ये किस जात का है, ये किस मजहब का है, ऐसा तो नहीं हुआ है। तो कहाँ ध्रुवीकरण हो रहा है?
ध्रुवीकरण तो वो लोग करने का प्रयास कर रहे हैं, इन चीज़ों को बीच में ला के ध्रुवीकरण करने का प्रयास कर रहे हैं। हम लोगों ने ऐसा कोई काम नहीं किया कि ध्रुवीकरण की राजनीति करते हैं। हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास पे काम करते हैं।
जी।
ये हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी का नारा है, उसी तर्ज पे हम सभी काम करते हैं।
सर, आज के इस चुनाव में एक बहुत बड़ा मुद्दा है छुट्टा जानवरों जो जो घूम रहे हैं, इससे किसानों का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। बीजेपी इस पर क्या सोच रही है, आगे इसका नुकसान भी हो सकता है, इस पे आप लोग कैसे सोच रहे हैं?
देखिए, हम लोग क्षेत्र में जा रहे हैं। पहली बात तो छुट्टा जानवर बहुत हद तक सारे के सारे छुट्टा जानवर पकड़े जा चुके हैं। थोड़े मोड़े छुट्टा जानवर कहीं कहीं दिखते हैं, उन पे भी काम चल रहा है। और आगे आने वाली हमारी सरकार का टारगेट है कि हर ग्राम सभा में छुट्टा जानवरों के लिए आश्रय बनाया जाएगा और जो भी छुट्टा जानवर होंगे वो उसमें रखे जाएंगे और अनावश्यक रूप से कोई अपना जानवर छोड़ेगा नहीं, इसके लिए भी हम लोग काम करेंगे। आप देखते जाइए, आने वाले पाँच साल में खुद ब खुद लोग जानवरों को रखेंगे, क्योंकि ऐसी योजना बन रही है कि गाय गाय के गोबर, गाय का मूत्र सब सरकार उपयोग में लाएगी, उनकी दवा, उनकी दवाएं बनेंगी, गोबर से भी कई तरह के प्रोडक्ट बनेंगे।
जी।
देखते जाइए, दस से पंद्रह रुपए किलो जब गोबर बिकेगा तो लोग खुद ब खुद जानवर रखेंगे। और रह गई छुट्टा जानवर छोड़ने, तो उनके पास क्या इसका वो है, वो क्या करेंगे?
जी।
इन जानवरों को उनके पास कटाने के अलावा कोई विकल्प है? वो भी बता दे कि उनके पास क्या रास्ता है इसका। हम तो हम तो नहीं कटने देंगे गाय गाय जानवरों को, लेकिन उनके पास कटने के अलावा कोई रास्ता हो तो बता दें।
जी।
क्या हमारे माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं, जब वो किसी उनका कोई हमारे लिए उपयोग नहीं रहता तो हम क्या उनको कटवा देते हैं? वो हमारे लिए श्रेष्ठ हैं, उन्होंने हमको जन्म दिया है।
जी।
ऐसे ही गाय हमारी माता है, तो कोई अपनी माता को नहीं कटवाएगा, वो लोग ही ऐसा कर सकते हैं।
सर, आप अयोध्या जनपद के जिला पंचायत अध्यक्ष हैं, क्या विकास का प्लान होने वाला है अगर आपकी सरकार बनती है अगले पंचवर्षीय में सर?
आप देखते जाइए, अयोध्या तो वैश्विक नगरी के रूप में विकसित हो रही है। यहाँ असीमित रोजगार के साधन होंगे। दूर दूर से लोग जैसे बम्बई दिल्ली कमाने जाया करते थे, वैसे यहाँ कमाने आएंगे। और पाँच साल में अयोध्या की जो तस्वीर होगी वो दुनिया के सामने होगी। दुनिया पे, दुनिया के नक्शे पे अयोध्या एक सबसे बड़ी पर्यटन नगरी के रूप में विकसित होगी।
जी।
और रह गई जिला पंचायत की तरफ से, हम लोग लगातार गांव के विकास का काम कर रहे हैं। पाँच सालों में शायद ही किसी गांव में नाली, नाला, खड़ंजा सीसी रोड, लाइटिंग का काम, लगभग हर काम करने का प्रयास करेंगे कि जिससे Ayodhya के साथ साथ Ayodhya के गांव भी विकसित हो सकें और स्वच्छ Ayodhya देश के सामने हो।
जी सर, आप कितनी सीट जीतने का दावा कर रहे हैं? जैसे सपा कह रही है कि इस बार हम 400 सीट जीत सकते हैं, कांग्रेस भी कह रही है कि हम पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे। आपका क्या दावा सर, इसमें क्या कहना है?
आप खुद ही समझ सकते हैं कि 400 सीट वो जीत सकते हैं। ये तो सिर्फ वो ख्याली पुलाव पका रहे हैं। हम 300 प्लस सीट जीतने का दावा करते हैं, वो जीतेंगे।
जी।
पिछली बार भी जीते थे, इस बार भी जीतेंगे। आप आप देखिएगा आने वाली 10 तारीख को, 10 मार्च को रिजल्ट आपके सामने होगा। 300 प्लस सीटें हमारी होंगी।
क्योंकि बीजेपी ने कहा था कि हम बहुत सारे अपने वर्तमान विधायकों का टिकट काटेंगे, लेकिन जिस तरीके से भगदड़ मची बीजेपी पार्टी में, कई नेता लगातार छोड़कर जाने लगे पार्टी, तो बीजेपी विपक्षों वालों का भी कहना है कि दबाव में आ गई और टिकट नहीं काट पाए। कई जगह आज के टाइम में जब प्रचार करने जा रहे हैं बीजेपी विधायक, उनको वहाँ पे समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, उनका विरोध प्रदर्शन हो रहा है। तो क्या ऐसे माहौल में आप जीत सकते हैं सर चुनाव?
देखिए, किसी ने ऑथेंटिक रूप से कहा था कि हम इतने विधायकों को टिकट काटेंगे? ये तो मीडिया वाले हैं, वो चिल्ला रहे थे कि इतने टिकट कटेंगे, उतने टिकट। किसी नेता ने कहा था कि हम इतने टिकट काटेंगे? कभी नहीं कहा था। और जब हमारे माननीय विधायकों ने अच्छा काम किया है, हमारी सरकार ने लगातार पाँच साल अच्छा काम किया है, पाँच साल जनता के द्वार पे हम लोग हमेशा खड़े थे, उनके लिए काम किया है, तो विधायकों के टिकट काटने की क्या ज़रूरत है? और जिनके काम अच्छे नहीं थे उनके टिकट कटे हैं।
जी।
तो जब अच्छे लोगों के टिकट जारी हुए हैं, उन्होंने अच्छा काम किया है, और जो अच्छा काम नहीं किए उनका टिकट कट गया, तो हम लोग सीटें जीतेंगे ही, वो सारे विधायक जीत कर आएंगे।
जी।
ये विपक्ष भ्रम फैलाता है कि ये ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ये गलत काम कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और जिसने भी अगर काम अच्छा नहीं किया है तो उसका टिकट काट दिया गया।
Ayodhya वासियों के लिए क्या कहना चाहेंगे आप सब?
बस Ayodhya वासियों के लिए एक ही मेरा निवेदन है कि Ayodhya है, पांचों सीट जिताकर योगी जी को मुख्यमंत्री बनाएं और अपना भविष्य संवारें।
जी दोस्तों, अभी तक हमारे साथ में Ayodhya जनपद के जिला पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि Alok Singh ji जुड़े हुए थे, जो कि मैंने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम सारे प्रश्न किए। जो भी आरोप लग रहा है, ध्रुवीकरण की राजनीति हो रही है, कितने सीट आप जीत सकते हैं, क्या विकास का प्लान होने वाला है, छोटा जानवरों की समस्या, तमाम सारे विषय पे हमने फोकस किया और उस पर Alok Singh ji का जवाब आप सभी ने सुना। इस पर बहुत ज़्यादा विश्लेषण करने के लिए बचा नहीं है। आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर कीजिए ताकि Ayodhya वासी जो भी हैं, जो भी Ayodhya के वोटर हैं, सभी के पास में वीडियो पहुंच सके और सभी को जानकारी हो सके कि मुझे क्या करना चाहिए। आप सभी इस वीडियो को सुन रहे हैं, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। सर, हमारे साथ में आप जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।